Doctor Subhash Mukhopadhyay पश्चिम बंगाल में एक सरकारी डॉक्टर थे। उन्होंने भारत के पहले परखनली शिशु, जो एक कन्या थी, को जन्म दिया था। इस कन्या का जन्म दुनिया के प्रथम परखनली शिशु के जन्म के मात्र सड़सठ दिन के बाद हुआ था। ये पूरी तरह एक स्वतंत्र प्रयोग था। डॉक्टर Subhash Mukhopadhyay इस खोज के लिए चिकित्सा विज्ञान के नोबेल पुरस्कार के हकदार थे। दुनिया की हजारों लाखों बांझ महिलाओं के लिए आशा की किरण लेकर आए थे वह। अखबारों में ये खबर सुर्खियों से छपी और यहीं से दुर्भाग्य की शुरुआत हो गई। सरकार ने जांच बैठा दी। जांच दल ने डॉक्टर के दावे की हंसी उड़ाई और उसको सिरे से खारिज कर दिया। भारत सरकार ने उनको अंतर्राष्ट्रीय सेमिनारों में जाने से रोक लगा दी। पश्चिम बंगाल सरकार ने उनको हटाकर एक ऐसे सुदूर गांव में तैनात कर दिया जहां रिसर्च की कोई संभावना नहीं बची। निराश डॉक्टर ने आत्महत्या कर ली। भारत की नौकरशाही, लोकशाही और सिस्टम के ऊपर कलंक थी ये आत्महत्या।